प्रणाम। आज हम एक ऐसे वृक्ष के बारे में बात करने वाले हैं जो छोटे बच्चों से लेके बुजुर्गों तक हर एक उम्र की व्यक्ति के लिए वो बहुत ही औषधि है। आप देख रहे हैं कि मेरे पीछे एक सुंदर सा वृक्ष है। कुछ लोग इस वृक्ष के बारे में जानते भी होंगे क्योंकि ये काफ़ी अलग-अलग वृक्षों जैसे दिखता है, लेकिन इसके औषधि गुण, इसका नाम, इसके गुण ये सारे भिन्न हैं। अगर आप देखेंगे तो ये वृक्ष अमरूद के पेड़ के जैसा दिख रहा होगा, लेकिन ये अमरूद का पेड़ नहीं है। कुछ लोगों को ये अनंत का जो फूल होता है या कन्हेर का जो फूल होता है ऐसा भी ये दिख रहा होगा, लेकिन ये उसका भी वृक्ष नहीं है। ये एक aayurvedikvraksh है। इसका नाम है डिकेमली। डिकेमली कहते ही आप सभी को एक चीज़ तो दिमाग में आई होगी कि अरे ये तो छोटे बच्चों के लिए है, ये ज़्यादा से ज़्यादा जो छोटे बच्चे होते हैं उनके दांत में जब दर्द होता है तब हम इस वनस्पति का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये वनस्पति वहीं तक सीमित नहीं है, इसके और भी औषधि गुण हैं। भारत में आने वाली ये एक सुंदर ऐसी औषधि वनस्पति है। अगर भारत में आप देखेंगे तो ये सौराष्ट्र में ज़्यादा देखने को मिलती है, हमारे कोंकण में ये वनस्पति देखने को मिलती है, बिहार में तो इसकी खेती भी की जाती है, कर्नाटक में ये वनस्पति पाई जाती है। तो ऐसे अलग-अलग जहाँ पे ज़्यादातर पर्वत है ऐसी जगहों पे भी ये वनस्पति आपको देखने के लिए मिलती है। तो ये जो डिकेमली वनस्पति है इसको संस्कृत में नाड़ी हिंगू कहते हैं या रामठी कहते हैं, मराठी में इसे डिकेमली कहते हैं, गुजराती में इसको डिकेमारी कहते हैं। ऐसे इसके विभिन्न नाम अलग-अलग भाषा में हैं, लेकिन इसके जो गुण हैं वो बहुत ही विशेष हैं। लेकिन सबसे पहले हम वृक्ष के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये वृक्ष दिखता कैसा है? तो ये वृक्ष ज़्यादातर इसमें दो प्रजातियां पाई जाती हैं।
उसमें एक जो वृक्ष है उसकी ऊंचाई पाँच से दस फीट ही जाती है। लेकिन जो दूसरी प्रजाति है इसकी, ये काफ़ी घनदार सदा रहित रहने वाला ऐसा वृक्ष दस से पंद्रह फीट ऊंचा देखने को मिलता है, जिसमें ज़्यादा पर्ण होते हैं। तो आप अब मेरे पीछे जो वृक्ष देख रहे हैं, ये दस से पंद्रह फीट ऊंची जाने वाली प्रजाति है। ये हमारे आश्रम में हमारे गुरुदेव ने लगाई है। जैसे इसका ये जो वृक्ष है, इसके फल, फूल, इसकी छाल, हर एक चीज़ के बारे में हम हमेशा ही बात करते हैं। तो अगर आप इसकी पर्ण देखेंगे, यानी इसकी पत्तियां देखेंगे, तो इसकी पत्तियां आपको अनंत का जो फूल होता है उसके जैसे ही दिखती है। तीन से आठ इंच की इसकी लंबाई होती है, थोड़ी आगे से नुकीली होती है, लेकिन इसकी पत्तियां अगर आप नज़दीक से देखेंगे तो इसमें काफ़ी रेशाएं होती हैं। और इसकी रेशाएं, जब मैंने पहली बार ये वृक्ष देखा तो जब मुझे मेरे गुरुदेव ने इसकी पर्ण दिखाई, इसकी पत्तियां दिखाई और उन्होंने जब मुझे इसका अभ्यास करने के लिए बोला, तो मैंने जब इसका पहली बार इसकी पत्तियां देखी तो इसमें इतनी सारी रेशाएं थी, जैसे हमारे शरीर में काफ़ी नसें होती हैं जिसमें से रक्तवाहिनियाँ होती हैं, जिसमें से रक्त यहाँ वहाँ घूमता है हमारे शरीर में, वैसे ही वृक्षों का जो पर्ण होता है उसके ऊपर भी काफ़ी रेशाएं होती हैं। आप कभी भी कोई भी वृक्ष देखेंगे तो हर एक वृक्ष की जो पत्तियां होती है, इसका आकार, उसके ऊपर रहने वाले रेशाएं, ये सारी छोटी-छोटी चीज़ों का आप अभ्यास ज़रूर कीजिएगा। तो जैसे हमारे शरीर की रचना है, वैसे ही वृक्षों की शरीर की रचना भी वैसे ही होती है, लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा सा ऑब्जर्व करना पड़ता है। तो इसकी पत्तियां देखेंगे तो पत्तियां और इसकी टहनियाँ, इसकी टहनियाँ काफ़ी टेढ़ी मेढ़ी जाती है। हर एक पर्ण के पीछे उपपर्ण होते हैं इसके, और वही उपपर्ण के पीछे इसके लगते हैं फल। इसके फल अगर आप देखेंगे तो वे काफ़ी अमरूद जैसे दिखते हैं। दिखने के लिए वो अमरूद जैसे होते हैं, गोल होते हैं, लेकिन अमरूद जितने बड़े भी नहीं होते, काफ़ी छोटे-छोटे रहते हैं इसके। और ये जो फल है, यहाँ कोकण में हमारे इसके फल का अचार बनाते हैं या फिर उसे खाने में भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसा इसका विशेष गुण है। इसके फल क्यों खाते हैं? क्योंकि उससे हमारा पेट साफ रहता है, या पेट में अगर कोई सूजन भी आई है या कुछ खाने में गड़बड़ी हो गई है तो उसकी वजह से अगर हमारी आंतियों को तकलीफ़ हो रही है तो उसमें भी हमें इसके फल खाने से राहत मिलता है। इसीलिए यहाँ हमारे कोकण में इसका अचार भी बनाते हैं, इसकी सब्जी बना के भी खाते हैं, या फिर आप ऐसे ही तौर पे खा सकते हैं इसके फल।
तो फल जैसे हैं वैसे ही इसके फूल हैं। इसके फूल हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपराध वसंत में देखने को मिलते हैं। इसके फूल अनंत का जो फूल होता है वैसे ही दिखने में होते हैं। इसके फूल जब आते हैं तो ये काफ़ी श्वेत रंग के होते हैं। इस डिकेमली के जो फूल हैं वो शाम के समय खिलते हैं। पहले ये सफ़ेद होते हैं और जब ये सूखने लगते हैं तो थोड़े से पीले भी पड़ जाते हैं, लेकिन इसकी जो सुगंध है वो काफ़ी मनमोहक है। इसकी मनमोहक सुगंध के वजह से ही गुजरात में इसे मालन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जब ये वृक्ष पे लगते हैं फूल तो इसकी सुगंध काफ़ी दूर दूर तक फैलती है, जो हर एक व्यक्ति के मन को मोह लेती है। तो ऐसे हैं इसके फूल जो आप वसंत ऋतु में देख सकते हैं। इसका फल जैसे मैंने आपको कहा, इसके फल में दो चार बीज अंदर रहते हैं, तो इसके बीज का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बीज का तेल निकाला जाता है। दूसरा है डिकेमली, जिसके लिए सबसे ज़्यादा जानी जाती है। डिकेमली उसका नाम इसीलिए पड़ा है क्योंकि इसे इस वृक्ष पे गोंद आता है। आप इसकी टहनियाँ देखेंगे जहाँ से पर्ण टूटता है या फिर इसके फल के पीछे हर एक जगह पे चिकना गोंद निकलता है, जो वातावरण के सानिध्य में आने से वो सूख जाता है और वही जगह पे वो जम जाता है। लेकिन जब इसका सारा गोंद निकालते हैं, उसको सुखाते हैं, तो जब हम इसको औषधि के तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो उससे पहले इसे थोड़ा सा साफ़ कर लिया जाता है, उसे धो लिया जाता है और फिर उसको सुखाने के बाद हम इसको औषधि के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी वृक्ष के गोंद को कहते हैं डिकेमली। अगर औषधि के रूप में देखेंगे तो चरक संहिता में, सुश्रुत संहिता में, हर संहिता में इसके बारे में बहुत अच्छे से वर्णन किया गया है। हमारे यहाँ पे भी काफ़ी लोग ऐसा मानते हैं। एक छोटी सी कहानी है इस वृक्ष के पीछे कि जब हमारे घर में अगर कोई नवजात शिशु है और उसको दांत आने लगते हैं तो उसे थोड़ा सा दर्द होता है। तो हमारे गुजरात की तरफ ऐसा माना जाता है कि घर में जो बड़ी बुआ है या छोटी भी बुआ है, अगर ये डिकेमली का चूर्ण वो जो छोटा बालक है उसके अगर मसूड़ों पे उससे मालिश करती है तो बुआ के हाथ से अगर मालिश की जाए तो बच्चों को दर्द कम होता है। ऐसी हमारे वहाँ पे मान्यता है। तो जब हमारे वहाँ कहीं भी छोटा सा बालक होता है तो उसकी बुआ बड़े प्यार से उसके मसूड़ों पे इस चूर्ण का मालिश करती है ताकि जो उसका भतीजा है उसे ज़्यादा दर्द ना हो। तो अगर बड़े कोई है बुज़ुर्ग, उनको अगर मसूड़ों में तकलीफ़ है या दांतों में सूजन हो रही है तो ऐसे समय भी डिकेमारी का चूर्ण हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पेट में सूजन है तो मैंने जैसे आपको कहा कि इसके फल खा सकते हैं, वैसे ही इसका चूर्ण भी आप ले सकते हैं। कुछ कुछ लोगों को बवासीर की बहुत तकलीफ़ होती है, काफ़ी दर्द भी होता है, तो ऐसे समय अगर आप डिकेमाली और हिरड़ा का चूर्ण एकत्रित करके पानी के साथ अगर सेवन करते हैं तो उसमें आपको काफ़ी राहत मिलती है। आप सभी को पता होगा कि नारू जैसा एक रोग होता है, तो ऐसे में भी डिकेमारी का इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे काफ़ी सारी, अगर पेट में कृमि हो गई है, आंतियों पे सूजन आ गई है, तो ऐसे सारे में डिकेमारी का चूर्ण बहुत ही अच्छे से आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें करने से पहले कोई अच्छे चिकित्सक की सलाह ज़रूर लीजिएगा। डिकेमाली का और एक इस्तेमाल ये है कि अगर आपके सिर में दर्द हो रहा है तो डिकेमाली का चूर्ण अगर आप गर्म तेल में उसको अपने मस्तिष्क पे लगाते हैं तो सिर दर्द में भी आपको राहत मिल सकती है। दूसरा है कि अगर आपके पेट में बहुत गैस हो रही है, डिकेमाली, हींग, काला नमक यानी जो सेंधव नमक होता है उसका चूर्ण बना के अगर आप पेट में भी सेवन करते हैं तो आपको गैस नहीं होगी, पेट में अगर दर्द हो रहा है तो वो भी कम हो जाएगा। अगर आपको वात से होने वाली जो तकलीफ़ें हैं तो उसमें भी आपको राहत मिलेगी। अगर छोटे बच्चों को कभी-कभी अतिसार या ज्वर होता है, उससे कुछ बुखार भी आता है उनसे, तो उसके लिए भी आप डिकेमाली इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ऐसे सुना है, मेरी दादी हमेशा मुझे ये कहती थी और मैंने जब हमारे गुरुदेव से ये बात पे चर्चा की तो उन्होंने भी मुझे यही कहा कि अगर डिकेमाली का चूर्ण है वो हम अगर छोटे बच्चों को माँ के दूध में देते हैं या फिर हमारी देसी गाय के घी में अगर उसका चूर्ण मिला के देते हैं तो भी बच्चों को काफ़ी फ़ायदा मिलता है। तो जैसे मनुष्य के लिए डिकेमाली इस्तेमाल की जाती है, वैसे ही जो जानवर होते हैं, गाय हो, भैंस हो, कोई भी जानवर हो, तो ऐसे में अगर उनको कहीं घाव लग जाता है, उन्हें कहीं दर्द हो रहा है, तो अगर घाव है तो उसमें अगर आप डिकेमाली का चूर्ण भरते हैं और दूसरे दिन वही घाव या वर्ण को आप अच्छे से गर्म गुनगुने पानी से अगर उसको वो वर्ण साफ करते हैं तो उन्हें काफ़ी राहत मिलती है। तो ऐसे सिर्फ मनुष्य के लिए नहीं तो जानवरों के लिए भी डिकेमाली बहुत ही औषधि है। आपके घर के आसपास अगर कहीं डिकेमाली है तो वहाँ पे देखने के लिए जाएं, अगर नहीं है तो हमारे आश्रम में आएँ। हमारे यहाँ पे दोनों प्रजातियों की वृक्ष आपको देखने को मिलेंगे। जो छोटा पौधा रहता है, जैसे मैंने कहा कि जो पाँच से दस फीट तक जाता है, और जो दूसरी इसकी प्रजाति है जो दस से पंद्रह फीट की ऊंचाई तक जाती है, तो ऐसे दोनों जातियाँ आपको हमारे इस om स्वामी समर्थ साधना केंद्र में देखने को मिलेगी। अगर आप अभी तो लॉकडाउन है, अभी कोरोना का समय चल रहा है, लेकिन अगर अभी आप यहाँ पे आ सकते थे तो आपको इस वृक्ष के ऊपर फल और इसके फूल दोनों आपको इस ऋतु में देखने को मिलते थे। तो आप जब कभी आश्रम आएंगे तो मैं आपको ये वृक्ष ज़रूर दिखाऊंगी, इसके बारे में और भी जानकारी दे सकूंगी मैं आपको। तो आज हम रुकते हैं इसी डिकेमली वृक्ष के साथ। अभी जो अगला शनिवार का एपिसोड है वो आप देखना मत भूलिएगा, उसमें मैं आपको बटुक भैरव की साधना बताने वाली हूँ। काफ़ी लोगों ने काल भैरव की साधना का जो एपिसोड हुआ है, काफ़ी अच्छे उसको प्रतिसाद मिले हैं, काफ़ी अच्छे प्रश्न पूछे हैं, कुछ लोगों ने उसकी साधना करना शुरू भी किया है। मुझे ये सुन के काफ़ी आनंद हुआ। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है वो वीडियो तो ज़रूर देखिएगा। और अगला जो शनिवार आने वाला है, जैसे मैंने कहा, तब हम एक और भैरव यानी बटुक भैरव जी की साधना पे बात करने वाले हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, या जो व्हाट्सएप का नंबर दिया है उसके ऊपर भी आप पूछ सकते हैं।